नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। तो आज हम फिर से next practice set UP Bihar Uttarakhand polytechnic entrance exam 2020 के लिए हम science का प्रैक्टिस सेट करने वाले हैं। तो आइए चलो स्टार्ट करते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट कह रहा है आपका, एक पिंड समान त्वरण के साथ चल रहा है, ठीक है। एक पिंड आपका समान त्वरण के साथ चल रहा है, एक समय पर उसका वेग कितना है आपका 20 मीटर प्रति सेकंड। पाँच सेकंड बाद उस इसका वेग कितना हो जाता है आपका 20 मीटर पर सेकंड हो जाता है। तो दो सेकंड पूर्व इसका वेग बताना है आपको, तो इसका वेग बताना है आपको दो सेकंड पूर्व, ठीक है। अब तो यहाँ से पहले त्वरण निकाल लेते थे, त्वरण को ए से डिनोट करते हैं, ये होता है आपका वेग परिवर्तन की दर, ठीक है। तो आपका देखिए वेग बाद में कितना हुआ, we to बीस मीटर पर सेकंड, पहले कितना था दस, तो ट्वेंटी में से आपका माइनस बीस दस होगा अपॉन टाइम देखिए कितना दिया है हमें पाँच सेकंड बाद, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा आपका, आ जाएगा दस बटे पाँच, यानी कि त्वरण आ गया आपका दो, ठीक है। त्वरण आ गया दो मीटर पर सेकंड स्क्वायर लिखते हैं, ठीक है इसे त्वरण को। तो अब हम फॉर्मूला होता है आपका एक यू वी ए टी में संबंध होता है आपका v equal to U plus A T, ठीक है। तो हम चलो फॉर्मूला लिख लेते हैं, यहाँ पे बताता हूँ आपको। फॉर्मूला होता है आपका v equal to U plus A T, ठीक है। तो हमें क्या करना है, आपका u दिया है हमें दस मीटर प्रति सेकंड दिया हुआ था, ठीक है, और t दिया था आपका माइनस दो, ठीक सेकंड, ठीक है, नेगेटिव माइनस दो सेकंड दिया हुआ था आपको, इसमें दिया हुआ है, देख सकते हैं आप। देखिए ये दो सेकंड पूर्व कह रहा था, तो माइनस में ले लेंगे, ठीक है। और प्रारंभिक वेग कितना है इसका, ये आपको दस मीटर पर सेकंड दिया है, तो इसमें रख लेंगे। यू क्या होता है आपका प्रारंभिक वेग, तो यहाँ से देखिए वैल्यू पुट करेंगे हम इसकी, ठीक है। तो हम कर लेंगे, देखिए ये क्या हो जाएगा, v equal to क्या हो जाएगा आपका, u की वैल्यू दी आपकी टेन माइनस टू, ठीक है, इन टू टू, ए का मान क्या आया हमारा टू आया था, ए क्या होता है आपका त्वरण होता है, तो यहाँ से सॉल्व करके कितना आ जाएगा, दो दूना चार और दस में से चार गए तो कितना आ गया आपका, ये आ गया छः मीटर पर सेकेंड, ठीक है। दो सेकेंड पहले कितना था हमारा आपका वेग था कितना, छः मीटर पर सेकेंड। तो ऑप्शन देखिए अब छः कहीं आ रहा है इसमें, तो छः हमें ऑप्शन बी दिख रहा है, ठीक है। तो ऑप्शन बी क्या हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, ठीक है। आंसर क्या आएगा इसका छः मीटर पर सेकेंड। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। देखिए अब दे रहा है इसमें क्वेश्चन पढ़ते हैं, इसमें कह रहा है एक त्रुटिपूर्ण तराजू के पलड़ों में एक पिंड का क्रमागत रूप से रखने पर उसका भार आपका 6.4 ग्राम, ठीक है।
तथा 10 ग्राम प्रतीत हुआ तो पिंड में सही भार। तो पिंड में सही भार की गणना कैसे करते हैं हम, मैंने आपको एक फार्मूला बताया था पहले। तो सही आपको भार निकालने के लिए क्या लेते हैं हम, W one into W two, ठीक है, जो भार आपको उसका एक्चुअल है और जो प्रतीत हुआ वो, ठीक है। तो ये क्या होगा, डब्लू वन डब्लू टू, तो ये दिया हुआ हमें, ये डब्लू वन मान लेंगे हम, ये डब्लू टू मान लेंगे, ठीक है, जो प्रतीत हुआ। तो इसे अंडर रूट में क्या कर लेंगे हम, मल्टीप्लाई कर देंगे। टेन इंटू सिक्स पॉइंट कितना दिया है आपका, फोर, ठीक है, पॉइंट से पॉइंट ये दस कट जाएगा, यानी कि ये टेन नीचे आएगा तो ये टेन से टेन कट जाएगा। तो ये क्या आ गया आपका अंडर रूट सिक्सटी फोर। इसकी वैल्यू कितनी होती है, इसका अगर रूट निकालेंगे तो इसकी वैल्यू होती है आपकी आठ अट्ठे चौंसठ, तो ये आ जाएगा आपका एट, ठीक है। तो कितना वेट होगा इसका, आठ ग्राम। तो ऑप्शन डी देखिए आपका, ऑप्शन डी क्या हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आप हो, आई होप आपका क्लियर हुआ होगा। अब चलते हैं, देखिए उष्मा सबसे तेज़ी से संचरित होती है, तो ये आपको पता होना चाहिए, ये का कैसे होती है आपके विकिरण द्वारा, ठीक है, ना संवहन से ना चालन से होगी, सभी में समानता होती ही नहीं, तो ऑप्शन बी बचता आपका विकिरण से, ठीक है। जैसे सूर्य की किरणें किसके माध्यम से आती हैं हमारे पास, विकिरण द्वारा, तो सबसे तेज़ी से संचरित होती है, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये सारे क्वेश्चन जो हमने लिए हैं इन प्रैक्टिस सेटों में, ये प्रीवियस दस ईयर के हैं, ठीक है। तो देखिए इसमें कह रहा है आपका सार्थक अंकों की संख्या बताइए। तो मैंने बताया था आपको सार्थक अंक की संख्या कैसे निकालते हैं। कोई भी डिजिट दी हो, जैसे हमारा फोर टू थ्री, ठीक है, टेन की पावर टू दिया हो, तो अगर मान लो बाई चांस ये दिया है तो हम वैल्यू पता है क्या, पॉइंट के बाद होनी चाहिए, एक दो तीन की कोई भी डिजिट बस जीरो नहीं होनी चाहिए। तो हम इसे हम इसे क्या लिख सकते हैं, इसे हम चेंज करके ये एग्जांपल बता रहा हूँ आपको। तो पॉइंट फोर थ्री, तो हम पॉइंट पहले ले आते हैं, डिजिट से पहले पॉइंट ले आएंगे, कोई भी होगी, बस ज़ीरो को छोड़ के, ठीक है। तो यहाँ क्या लगाएंगे आपकी पावर तीन, ठीक है, ये हो जाएगा आपका, ये पावर बढ़ जाएगी। तो ये जो आपकी मैक्सिमम पावर होती है ना, वही आपका क्या होता है, सार्थक अंक होता है। बस डिजिट हमें क्या लानी पड़ती है पॉइंट के बाद, ठीक है, खाली जीरो को छोड़ के, ठीक है, शून्य को छोड़ के, बाकी कोई सी भी डिजिट हो एक से लेकर नाइन तक। तो ये क्या हो जाएगा आपका, देखिए जो अब इसमें टेन की पावर थ्री आई है तो इसका हम कह देंगे सार्थक अंक कितना हो गया आपका, तीन हो जाएगा, ठीक है। ये मैंने आपको एग्जांपल लेके समझाया था। अब देखिए इसमें पूछता है ये point three one zero ten की पावर थ्री में सार्थक अंकों की संख्या, ठीक है। तो अब देखिए पॉइंट से पहले कोई डिजिट तो नहीं इधर नहीं है, पॉइंट से पहले जीरो है और पॉइंट के बाद क्या है आपके डिजिट है, एक से लेकर नौ तक कोई भी होनी चाहिए। फिर उसमें देखते हैं कि टेन की पावर कितनी है, मैक्सिमम पावर को हम लेते हैं, टेन की पावर थ्री है तो इसका सार्थक अंक कितना हो जाएगा आपका, तीन हो जाएगा। ऑप्शन बी क्या हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ये भी देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
ये आपको मैं बता चुका हूँ अलग से वीडियो लेके। तो इसमें देखिए कह रहा है एक वस्तु में आपका ट्वेल्व इलेक्ट्रॉन समान अवस्था से अधिक है, यानी कि ये नेगेटिव में ले लेंगे, अधिक कह रहा है तो ये ले लेंगे हम आपका माइनस में, ठीक है। तो हमने मान ली इलेक्ट्रॉन कितने हैं, ई इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो हम कह देंगे कितने हैं, माइनस के ट्वेल्व ई, ठीक है। अभी कह रहा है दूसरी वस्तु में सोलह इलेक्ट्रॉन सामान्य अवस्था से कम है, तो प्लस के क्या हो जाएगा आपका सिक्सटीन ई, ठीक है, ये हो गया। अब कह रहा है इनको संपर्क में लाने पर संयुक्त वस्तु का आवेश होगा, तो इन्हें जोड़ देंगे, ठीक है। तो अब देखिए इसमें कितने बचते हैं, इसमें बचेगा आपका फोर इलेक्ट्रॉन, तो इसमें आवेश होगा, आवेश कितना होगा आपका फोर इलेक्ट्रॉन के बराबर, ठीक है। तो चार इलेक्ट्रॉनों का क्या होगा इसमें आवेश होगा इसके बराबर, तो ऑप्शन ए क्या हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब ये कह रहा है देखिए आपका एक धनावेशित तथा ऋणावेशित गोले को तांबे के तार से जोड़ने पर गोलों के उदासीन होने पर एक मिली सेकेंड का समय लगता है तथा इस समय में तार से होकर आपका कितना ये 200 माइक्रोकुलाम आवेश गुजर रहा है, ठीक है। तो Q इक्वल टू कितना होगा आपका, Q दिया है आपका 200 माइक्रोकुलाम, ठीक है। तो हम ले लेंगे 200 माइक्रोकुलाम, यानी कि इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे 10 के पावर माइनस छः से, ठीक है। माइक्रो दिया है ना यहाँ, आवेश गुजर जाता है तो इसमें धारा बतानी है आपकी। तो मैंने आपको फॉर्मूला बता रखा है, Q बराबर क्या होता है आपका I T, ठीक है। आपकी धारा बतानी थी, तो I की वैल्यू कितनी हो जाएगी आपकी, I की वैल्यू निकालेंगे तो ये हो जाएगा आपका Q अपॉन T, ठीक है। अब देखिए इधर निकाल लेते हैं हम, एक मिनट देखते रहिए। तो ये दिया है हमें, Q कितना दिया है आपका 200 माइक्रोकुलाम, यानी कि हम क्या लिख लेंगे Q 200 माइक्रो यानी कि 10 की पावर माइनस छः, ठीक है। और आपको टाइम कितना दिया था यहाँ, टाइम देखिए, टाइम दिखाता हूँ आपको, टाइम दिया है आपका एक मिली सेकेंड यानी कि 10 की पावर माइनस तीन, ठीक है। तो यहाँ अपॉन में क्या लिख लूँगा मैं, 10 की पावर माइनस तीन, ठीक है। ये नीचे क्या है 10 की पावर माइनस तीन, ऊपर जाएगी ये वैल्यू तो क्या हो जाएगा यहाँ प्लस हो जाएगा, तो यहाँ प्लस तीन कर लेंगे, यहाँ से हटा दिया हमने। तो अब देखिए इन्हें जोड़ते हैं तो ये हो जाएगा आपका कितना, माइनस के तीन पावर बचेगी, यहाँ कितनी बची माइनस तीन पावर, और ये देखिए एक ज़ीरो दो ज़ीरो, ठीक है, एक इधर। तो हम इसे ये भी तो लिख सकते हैं, हम इसे क्या लिख सकते हैं देखिए दस की पावर माइनस तीन पावर बची, दो सौ गुणा दस की पावर माइनस तीन, ठीक है।
क्या बचा हमारा, यही तो बचा था दो सौ गुणा दस की पावर सॉल्व करके माइनस तीन, ठीक है। अब ये हम ये जीरो एक दो तीन यहाँ पे पॉइंट लगाएंगे तो ये क्या आ जाएगा आपका दस की पावर थ्री इंटू दस की पावर माइनस तीन, तो ये आपस में कैंसिल हो जाएगा ना, तो ये आपका बचेगा पॉइंट टू, ठीक है। तो ये क्या आ जाएगा पॉइंट टू एम्पियर। ऑप्शन नहीं देखिए क्या हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर पॉइंट टू एम्पियर, ठीक है। I hope आपका क्लियर हुआ होगा। चलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अब इसमें कह रहा है देखिए चश्मा प्रयुक्त करने वाले व्यक्ति को माइक्रोस्कोप का उपयोग करने के लिए चश्मा उतार लेना चाहिए। ऑप्शन ए, ऑप्शन बी कह रहा है माइक्रोस्कोप का उपयोग कर ही नहीं सकता, ठीक है। ऑप्शन बी देखिए, ऑप्शन सी कह रहा है कि वह चश्मा पहनने पहने ही माइक्रोस्कोप का उपयोग कर सकता है, या ऑप्शन डी चश्मा लगाए रखने या उतार लेने पर दोनों स्थितियों का कोई अंतर नहीं। तो ऑप्शन ए पढ़िए आपका क्या लिखा है इसमें कि उसमें क्या चश्मा उतार लेना चाहिए, ठीक है। अगर वो माइक्रोस्कोप से देख रहा है तो उसमें क्या कर लेना चाहिए, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। चश्मा प्रयुक्त करने वाले व्यक्ति को माइक्रोस्कोप का उपयोग करते समय चश्मे को उतार लेना चाहिए, तो ऑप्शन ए क्या हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर। अब नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए इसमें कह रहा है आपका वैद्युत हीटर, ठीक है। तो ये आपका हीटर से इलेक्ट्रिक हीटर लगाने से लाइट डिम पड़ जाती है, क्योंकि देखिए हीटर की जो आपका करंट होता है ना, हीटर करंट क्या लेता है, अधिक लेगा, मैक्सिमम करंट लेता है। तो ऑप्शन सी पढ़िए एक बार आप, हीटर अधिक प्रबलता से धारा लेता है, ठीक है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। हीटर का प्रतिरोध अधिक होता है ये भी कह सकते हैं, लेकिन जो धारा वो अधिक लेता है, ठीक है, इस कारण जो करेक्ट आंसर होगा इसका ऑप्शन सी होगा, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। अब देखिए इसमें दिया है आपका एक इलेक्ट्रॉन दस की दस वेबर मीटर स्क्वायर, ठीक है, तीव्रता वाले चुंबकीय क्षेत्र में लंबवत कह रहा है, ठीक है, चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत थ्री इंटू दस की पावर सात मीटर पर सेकंड वेग से चलता है, ये वेग दिया है इसका। इलेक्ट्रॉन पर कार्य करने वाला बल, ठीक है, तो कार्य करने वाला बल क्या होता है आपका Q V B sine theta, F equal to होता है आपका Q V B sine theta, Q V B sine theta, ठीक है। क्यू वी बी आपको दिया हुआ है, क्यू कितना दिया है आपको, क्यू आपको दिया है, क्यू होता है आपका वन पॉइंट सिक्स, दिया नहीं है तो ये देखिए इलेक्ट्रॉन का आवेश दिया, ये ले लेंगे वन पॉइंट सिक्स टेन की पावर माइनस के नाइनटीन कुलाम होता है एक इलेक्ट्रॉन में, ठीक है। मल्टीप्लाई आपका बी दिया है देखिए तीन गुणा दस के पावर प्लस के साथ, ठीक है, मल्टीप्लाई टेन, बी का मान कितना दिया है ये वेबर पर मीटर स्क्वायर टेन। अब इसकी मल्टीप्लाई कर लेंगे, ठीक है, दस की पावर सात दिया ये उन्नीस, तो ये बचेगा माइनस के ग्यारह, दस की पावर ग्यारह और सोलह या अड़तालीस, ठीक है, एक पावर यहाँ से घट जाएगी आपकी, क्या बचेगा ये आपका पावर कितनी हो गई ये यहाँ एक है, ये सात है, तो ये हो गई आपकी आठ, उन्नीस में से आठ गए तो बचेगा माइनस ग्यारह, तो उसकी पावर बचेगी, ठीक है। आंसर में क्या हो रहा होगा, दस की पावर माइनस ग्यारह और सोलह या अड़तालीस, यानी कि आ रहा होगा फोर पॉइंट एट टेन की पावर माइनस इलेवन, ठीक है। तो ऑप्शन ए देखिए क्या हो जाएगा आपका, इतना न्यूटन फोर्स लग रहा है, ठीक है, फोर पॉइंट एट टेन की पावर माइनस इलेवन, तो ऑप्शन ए क्या हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। देखिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट में कह रहा है आपका, यदि एक इलेक्ट्रॉन जो पूर्व की ओर चल रहा है उत्तर की दिशा में दिष्ट बाहम चुंबकीय क्षेत्र से प्रभावित होता है तो इलेक्ट्रॉन पर बल होगा, तो इलेक्ट्रॉन पर बल होगा आपका ऑप्शन ए देखिए ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर, ठीक है, ऑप्शन ए क्या हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर। चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, इसमें कह रहा है कि किसी प्रत्यावर्ती धारा के लिए एकमात्र सत्य कथन है, तो ये साइनसोइडल वेव के लिए बताना आपका कौन सा कथ्य कथन है। तो आपका देखिए धारा की दिशा एवं परिमाण क्या होता है, दोनों इसके चेंज होते रहते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन बी पढ़िए, देखिए इसमें क्या कह रहा है आपका, क्योंकि जो साइनसोइडल वेव होती है वो ऐसी होती है, ठीक है, उसका चेंज होता रहता है, आपकी डायरेक्शन और परिमाण दोनों आवर्त के रूप में बदलते रहते हैं। तो ऑप्शन बी क्या हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे। अब कह रहा है ये एक चौक कुंडली, ठीक है, दिष्ट धारा का मान घटाती है, दिष्ट धारा का मान बढ़ाती है, प्रत्यावर्ती धारा का मान घटाती है, ये एसी का मान घटाती है, ठीक है। एक जो कॉइल होती है आपका, ऑप्शन सी पढ़िए आपका क्या कह रहा है, ये कह रहा है कि आपका प्रत्यावर्ती धारा यानी कि एसी करंट का मान रिड्यूस करती है, ठीक है। तो नेक्स्ट देखिए अब ये कह रहा है ऊर्ध्वपातन में सर्वप्रथम क्रिया होती है, तो इसमें जो सर्वप्रथम क्रिया होती है वो आपका देखिए गर्मी पाकर अणुओं की गतिज ऊर्जा में अत्यधिक वृद्धि, ठीक है। ये क्या होता है, गर्मी पाकर अणुओं की गतिज ऊर्जा में अत्यधिक वृद्धि होती है, तो ऊर्ध्वपातन में सर्वप्रथम यही क्रिया होती है। ऑप्शन ए क्या हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट। अभी कह रहा है बी ए, बी एच सी का पूरा नाम बेंजीन हाइड्रोक्लोराइड या बेंजीन हाइड्रोजन कार्बोनेट, तो ऑप्शन सी और डी तो दिया नहीं, लेकिन इसका जो बी एच सी का नाम होता है ये आपका होता है बेंजीन हेक्साक्लोराइड, ठीक है। आप लिख लेना, मैं बोल रहा हूँ बेंजीन हेक्साक्लोराइड होता है बी एच सी का नाम। चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट। इसमें कह रहा है गामा किरणें की भेदन क्षमता, ठीक है, ऑप्शन ए पढ़िए, कह रहा है अल्फा तथा बीटा दोनों प्रकार के किरणों से अधिक होती है। तो गामा किरणों की जो भेदन क्षमता होती है वो क्या होती है आपकी, अल्फा बीटा दोनों प्रकार के किरणों से अधिक होगी। तो ऑप्शन ए क्या हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर है।
चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट। ये कह रहा है सहसंयोजक यौगिक बहुत अधिक विलय होते हैं, तो ये आपका कार्बनिक विलायक में, ठीक है। तो ऑप्शन बी क्या हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर, ठीक है। तो ऑप्शन बी पढ़िए, कार्बनिक विलायक में। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अभी कह रहा है क्रोमियम का परमाणु क्रमांक चौबीस है, तो इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है। मैंने आपको बताया जो चौबीस वाला है ये क्या होता है आपका, ये एक्सेप्शन केस होता है, अपवाद कहते हैं जिसे। तो इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास ये नहीं होगा, ऑप्शन बी कहीं सोच रहे हो आप, ये तो आपका गलत होगा। ये होगा आपका दो आठ चौदह की जगह पहले तेरह होगा और एक इलेक्ट्रॉन अलग दूसरी वाली कक्षा में चले आएगा इसमें तेरह एक, ठीक है। तो ये याद कर लो, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ज़्यादातर लगातार हर बार पूछा जाने वाला क्वेश्चन है कि परमाणु क्रमांक चौबीस वाले उसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होगा, तो इसका होगा दो आठ चौ तेरह एक, ठीक है। इसमें कंफ्यूज नहीं होना। तो ऑप्शन ए क्या होगा आपका करेक्ट आंसर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब इसमें कह रहा है तेल के हाइड्रोजनीकरण की अभिक्रिया है, ठीक है। ये बताना आपके तेल के हाइड्रोजनीकरण की अभिक्रिया है, तो ये आपकी होती है विस विषमांग उत्प्रेरण, ठीक है। तो ऑप्शन देखिए बी क्या हो जाएगा आपका, ऑप्शन बी हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर, ठीक है। अब देखिए इसमें आपका दिया है किसी विलयन की मोललता, ठीक है। तो इसमें ऑप्शन सी पढ़िएगा, विलयन की मोलों की संख्या अपॉन विलयन की किग्रा संख्या के इक्वल होगी, ठीक है। विलयन की मोललता क्या होगी, ऑप्शन सी पढ़िए आपका, यह होगी विलय के मोलों की संख्या अपॉन विलयन की किग्रा संख्या, ठीक है। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट। इसमें कह रहा है एक फेराडे का मान होता है आपका, ये आपको याद करना पड़ेगा, ये होता है आपका छियानवे पाँच सौ कुलाम, ठीक है, यानी कि छियानवे हज़ार पाँच सौ कुलाम। ऑप्शन ए क्या हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब ये कह रहा है आवर्त सारणी में एक ही खड़े वर्ग के तत्वों में प्राय, तो इनमें से बताना ऑप्शन में देख के क्या होता है, ठीक है। उनके परमाणुओं के बाह्य कक्ष में समान संख्या में इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो ऑप्शन ए पढ़िए, ऑप्शन ए क्या कह रहा है आपका, उनके परमाणुओं के बाह्य कक्ष में समान इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो यही होता है आपका, ठीक है। तो आवर्त सारणी के एक ही खड़े वर्ग के तत्वों में उनके जो बाह्य कक्ष में इलेक्ट्रॉन होते हैं वो इक्वल होते हैं। ऑप्शन ए क्या हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर। चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की ओर। जो धातु ठोस अवस्था में नहीं, नहीं पाई जाती, तो आपने देखा होगा वो क्या होता है आपका एच जी, यानी कि पारा होता है। पारा क्या होता है, ये एक ऐसी धातु होती है जो ठोस अवस्था में नहीं पाई जाती, ठीक है। तो पारा हो जाएगा ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर। चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट। अब कह रहा है ये ऑक्सीजन है, ऑप्शन पढ़िए, ना तो स्वयं जलती है और ना ही जलने में सहायक है, ये तो आपका गलत हो जाएगा। अब ऑप्शन देखिए बी पढ़िए, इसमें कह रहा है आपका स्वयं जलती है परंतु जलने में सहायक नहीं, ये भी गलत हो जाएगा और बी भी गलत। ऑप्शन सी पढ़िए, इसमें कह रहा है कि आपका स्वयं नहीं जलती परंतु जलाने में सहायक होती है। तो ऑक्सीजन क्या होती है आपकी, ये स्वयं तो जलती नहीं है लेकिन किसी भी चीज़ को जलाने के लिए आवश्यक क्या होती है, ऑक्सीजन। तो ऑप्शन सी क्या हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इसमें कह रहा है देखिए आप, निम्नलिखित में किसका कैलोरी मान सर्वाधिक अधिक है। ठीक है, तो इसमें कैलोरी मान सर्वाधिक अधिक बताना है आपका। तो ऑप्शन पढ़िए आप, ब्यूटेन का, ठीक है, एथेन का, प्राकृतिक गैस का या मैथेन। मैथेन होता आपका सी एच फोर, इसे मार्स गैस भी कहते हैं। तो कैलोरी मान किसका सर्वाधिक है आपका, मीथेन का। ऑप्शन डी क्या हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब कह रहा है इसमें तेल तथा सोडियम हाइड्रोक्साइड की क्रिया कहलाती है। तो एक कहलाती है आपकी सॉफेनिफिकेशन यानी कि साबुनीकरण। ठीक है, ऑप्शन एक पढ़िए आपका, ऑप्शन ए क्या हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर, ये होता है आपका साबुनीकरण। ठीक है, तेल तथा सोडियम हाइड्रोक्साइड की क्रिया कहलाती है आपके सॉफेनिकेशन। अब कह रहा है ये कठोर जल से कपड़े धोने के लिए उपयुक्त नहीं है। देखा होगा आपने ज़्यादातर जो कठोर जल होता है डी टू ओ, उससे हम कपड़े धोने के लिए हमारे लिए उपयुक्त नहीं होता क्योंकि वो झाग नहीं बना पाता। तो हम क्या कहेंगे, हम कह सकते हैं कि ये साबुन के साथ कैल्शियम व मैग्नीशियम के स्टीयरेट का अवक्षेप बनाता है। तो ऑप्शन बी पढ़िए, ये क्या हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर। ठीक है, कैल्शियम मैग्नीशियम के स्टीयरेट का अवक्षेप बनाता है जिससे कि साबुन झाग नहीं दे पाता, इसलिए हम कठोर जल से क्या कहते हैं, साबुन का यूज़ नहीं करते कठोर जल में। ठीक है, ये थे आपके कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो हमारे प्रीवियस ईयर से लिए गए। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो इस चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करें। तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye guys.